Welcome student, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास बारह के रसायन विज्ञान चैप्टर वन, जो चैप्टर का नाम ठोस अवस्था के बारे में अध्ययन करेंगे। तो यह सात बजे शाम को प्रतिदिन लाइव क्लास चलता है। आप सभी विद्यार्थी इस सात बजे लाइव क्लास से जुड़िए और प्रतिदिन एक अच्छे से नोट्स को तैयार कर लीजिए। तो इसके पिछले भाग यदि आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में जा कर के उस वीडियो को आप देख सकते हैं। आज इस भाग में रिक्तिका के बारे में अध्ययन करेंगे कि रिक्तिका क्या है, रिक्तियाँ कितने प्रकार के होते हैं। तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए और अच्छे से समझिए और एक अच्छे से नोट्स को तैयार कीजिए। रिक्त का अर्थ होता है खाली स्थान। जैसे आप लोग क्लास दो में पढ़े होंगे तो कहीं देखे होंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, इसका अर्थ यह है कि खाली स्थान को भरिए। तो ऐसे ही ठोस में भी कुछ जगह उनके स्थान क्या होते हैं, खाली होते हैं। उसी स्थान को क्या कहते हैं, रिक्तियाँ कहते हैं। अब यहाँ पे हेडिंग नोट करेंगे रिक्तियाँ। रिक्तियाँ क्या हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे। रिक्त का अर्थ होता है खाली स्थान होता है। रिक्त का क्या अर्थ है, खाली स्थान होता है। जब ठोसों को व्यवस्थित किया जाता है तो कड़ों के बीच में, ध्यान देंगे, कड़ों के बीच में क्या होता है, खाली स्थान होता है। इसे खाली स्थान को क्या कहते हैं, रिक्तियाँ कहते हैं। जब ठोस को सजाया जाता है, एक के ऊपर एक के ऊपर अगर सजाते हैं, निबिड़ संकुलन में बताया गया है, तो जब सजाते हैं तो उसके कड़ों के बीच में कुछ खाली स्थान होता है और उस खाली स्थान को ही क्या कहते हैं, रिक्तियाँ कहते हैं। तो रिक्तियाँ का अर्थ समझ में आ गया होगा, इसे अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे रिक्तियाँ के प्रकार। अब यहाँ नीचे नोट कर लेंगे, रिक्तियाँ जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। यहाँ लिख लेंगे या लिख सकते हैं कि रिक्तियाँ निम्न प्रकार के होते हैं। निम्न मतलब नीचे लिखा गया है। पहला का नाम है चतुर्फलकी रिक्तियाँ और दूसरा का नाम है अष्टफलकी रिक्तियाँ। अब समझेंगे चतुष्फलकी रिक्तियाँ क्या है और अष्टफलकी रिक्तियाँ क्या है। बहुत आसान उत्तर है, बस थोड़ा सा अगर ध्यान दे दीजिए तो आपको उत्तर अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे नोट करेंगे चतुष्फल की रिक्तियाँ क्या हैं। तो बहुत आसान इसका उत्तर है। देखिए कैसे इसको उत्तर को बोलेंगे। जब तीन गोले, ध्यान देंगे, जब तीन गोले परस्पर सटा के रखें और जब तीन गोले को क्या करें, परस्पर सटा के रखें, तो कोई चौथा गोला उसके ऊपर रख दिया जाए तो इस प्रकार के रिक्तियाँ प्राप्त होती हैं, उसे चतुष्फलकी रिक्तियाँ कहते हैं। अर्थात यह हुआ कि जब तीन गोले को सटा के रखेंगे और उसके ऊपर एक और गोला जब रखेंगे तो उसके बीच में जो खाली स्थान होगा उस खाली स्थान को ही चतुर्फल की रिक्तियाँ कहते हैं। जैसे आपको चित्र में बताया जाएगा तो अच्छे से चित्र भी आप लोग बना लीजिए। जैसे चित्र में देखेंगे यहाँ पे तीन गोले, ये एक गोले, दो गोले और तीन गोले। तीन गोले के ऊपर एक गोला ऊपर रख दिया गया है और जब इसके ऊपर जब रख दिया गया है तो बीच में यहाँ देखेंगे खाली स्थान है। इस खाली स्थान को ही क्या कहेंगे, चतुष्फल की रिक्तियाँ कहते हैं। चतुष्फल की मतलब यहाँ पे अब टोटल कितने गोले हो गए, चार हो गए, इसलिए कहेंगे चतुष्फल की रिक्तियाँ हैं। तो समझ में आ गया होगा चतुर्फल की रिक्तियाँ क्या हैं। तो यहाँ पे उत्तर को अच्छे से जब समझेंगे तो आपको उत्तर भी समझ में आ जाएगा। जब तीन गोले को परस्पर क्या करेंगे, सटा के रखेंगे और उसके ऊपर कोई चौथा गोला जब रखेंगे तो उसके बीच में जो खाली स्थान होता है उसी खाली स्थान को क्या कहेंगे, चतुर्फल की रिक्तियाँ कहते हैं। तो अब हम लोग पढ़ेंगे अष्टफल की रिक्तियाँ क्या हैं। तो अष्टफल की रिक्तियाँ क्या हैं, अब इसके उत्तर को समझेंगे। तो इसका उत्तर होगा जब तीन गोले परस्पर सटा के रखें। अभी इसके पहले भी हम लोग पढ़े हैं चतुर्फल की रिक्तियां में भी तीन गोले परस्पर क्या थे, सटा के रखें। और इसमें भी लिखना है कि जब तीन गोले परस्पर क्या सटा के रखें हैं तो उनके ऊपर पुनः तीन गोले। अब देखिए इनके ऊपर पुनः तीन गोले और रख दिया जाए तो इस प्रकार के रिक्तियां को अष्टफल की रिक्तियां कहते हैं। और चतुर्फल की रिक्तियां में क्या था, जब तीन गोले को परस्पर सटा के रखने पर एक गोला उसके ऊपर रखना था, और इसमें क्या है, इसमें तीन गोले और रख दिए जाए तो इस प्रकार के रिक्तियां को क्या कहते हैं, अष्टफल की रिक्तियां कहते हैं। जैसे चित्र में आपको बताया जाएगा तो चित्र को अच्छे से समझेंगे तो समझ में पूरा आपको क्या जाएगा, आ जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे चित्र में, यहाँ तीन गोले पहले देखिए नीचे है, एक गोले, दो गोले, तीन गोले, तीन गोले है और तीन गोले के ऊपर और भी तीन गोले रख दिया गया है। तो टोटल कितने हो गए यहाँ पर, छः गोले आपको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ तीन गोले पहले से, और इसके ऊपर तीन गोले हैं, तो इसके बीच में यहाँ खाली स्थान दिखाई दे रहा है। इस खाली स्थान को ही क्या कहते हैं? अष्टफलकी रिक्तियां कहते हैं। ये बीच में देख रहे हैं ना खाली स्थान जो दिखाई दे रहा है, इस खाली स्थान को ही क्या कहेंगे? अष्टफलकी रिक्तियां हैं। तो समझ में आ गया होगा चतुर्फलकी रिक्तियां क्या हैं और अष्टफलकी रिक्तियां क्या हैं। अब समझेंगे रिक्तियां में संबंध क्या है। अब इसी संबंध के सहायता से आगे चल के अभ्यास जब हम लोग पढ़ेंगे तो क्वेश्चन जब रहेगा उसमें न्यूमेरिकल रहेगा, तो न्यूमेरिकल को हल करने के लिए यह सूत्र का इसमें प्रयोग किया जाएगा और इसके जो संबंध हैं संबंध के बारे में इसमें प्रयोग किया जाएगा। तो संबंध को ध्यान देंगे। चतुर्फलकी जो रिक्तियां हैं अष्टफलकी रिक्तियां से क्या होते हैं? दोगुना होते हैं। यह कई बार पेपर में आ चुका है बहुविकल्पी प्रश्न में कि चतुर्फलकी रिक्तियां अष्टफलकी रिक्तियां से कितने गुने होते हैं। तो याद रखेंगे चतुर्फलकी जो रिक्तियां होते हैं अष्टफलकी रिक्तियां से कौ गुना होते हैं? दो गुना होता है, याद रखेंगे। अगर मान लीजिए दूसरा आपका यहाँ बताया जा रहा है, इसी को अगर हम संख्या में बताना चाहें तो कैसे लिखेंगे? माना किसी परमाणु में अष्टफलकी रिक्तियाँ की संख्या क्या मान लें? यन मान लें। अगर अष्टफलकी में रिक्तियाँ की संख्या यन है तो चतुर्फलकी रिक्तियाँ कितना हो जाएगा? टू यन होगा। क्यों टू एन होगा? क्योंकि ये क्या है? दुगुना होता है। कौन दुगुना होता है? चतुष्फलकी जो रिक्तियां होती हैं अष्टफलकी रिक्तियां से क्या होती हैं? दुगुना होती हैं। तो यहाँ पे जो अष्टफलकी जो रिक्तियां हैं वो कितना है? यन है। तो चतुर्फलकी रिक्तियां कितना हो जाएगा? टू यन हो जाएगा, दुगुना हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कि रिक्तियां में संबंध क्या है। तो चतुर्फलकी रिक्तियां अष्टफलकी रिक्तियां से को गुना होता है? दो गुना होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे दोष। अब दोष क्या है? दोष मतलब कमियां। जैसे आप लोग के अंदर भी कुछ कमियां होती हैं, जैसे आप लोग कहते हैं कि आज पढ़ेंगे, फिर आप आज पढ़ते नहीं हैं, सोचते हैं कल पढ़ेंगे, कल भी नहीं पढ़ते हैं। ऐसे को क्या कहते हैं? एक दोष है, एक कमियां हैं। जो कमियां को आप इसको दूर नहीं करेंगे तो दिक्कत है। इसलिए आप लोग प्रतिदिन अपने अभ्यास को पढ़ते रहिए, कुछ न कुछ तैयार करते रहिए। तो इसी प्रकार दोष है। जब मनुष्य में दोष पाया गया तो उसी प्रकार ठोस में भी दोष पाया गया। कई जगह दोष उसमें जब है, कई प्रकारों के उसमें दोष पाया गया। तो दोष किसे कहते हैं, अपने कॉपी में अब नोट करेंगे कि जिस प्रकार मनुष्य में कुछ दोष पाया जाता है, याद रखेंगे जब मनुष्य में जब दोष पाया गया तो ठीक उसी प्रकार ठोस के जो कणों में भी कुछ दोष पाया जाता है। जब मनुष्य के अंदर कुछ न कुछ कमियां होती है तो ठीक उसी प्रकार ठोस के अंदर भी कुछ न कुछ क्या होंगी, कमियां होंगी। इसी कमियां को ही क्या कहेंगे, दोष कहेंगे, ठोस का दोष कहेंगे। अब इसमें पढ़ेंगे दोष कितने प्रकार के होते हैं। तो दोष जो होते हैं, यहाँ हेडिंग पर नोट कर लेंगे दोष के प्रकार। अब दोष जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। पहला का क्या नाम है? तो पहला का नाम याद रखेंगे रस समीकरण मिति दोष। ध्यान देंगे, रस समीकरण मिति दोष। और दूसरा का नाम है अरस समीकरण मिति दोष। यह दो जो दोष हैं बहुत ही आईएमपी है, क्योंकि इसमें से हमेशा पेपर में पूछा जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे रस समीकरण मिति दोष क्या है और अरस समीकरण मिति दोष क्या है, और इसमें और रस समीकरण मिति कितने प्रकार के होते हैं और और अरस समीकरण मिति दोष कितने प्रकार के होते हैं। तो एक एक क्वेश्चन को, एक एक लाइन को आपको बताया जाएगा, तो आप अच्छे से इसको तैयार कीजिए। अब यहाँ पे नोट करेंगे रस समीकरण मिति दोष। अब रस समीकरण मिति दोष क्या है? अब इसका उत्तर अगर आपको याद हो गया रस समीकरण मिति दोष का, तो और रस समीकरण मिति दोष भी समझिए याद हो जाएगा। बस थोड़ा सा ध्यान देंगे, परिभाषा याद हो जाएगा। तो अब इसका उत्तर क्या होगा? ऐसा दोष जिसमें धन आयनों और ऋण आयनों, देखिए धन आयनों और ऋण आयनों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इस प्रकार के दोष को रस समीकरण मिति दोष कहते हैं। इसका अर्थ यह है कि ऐसा दोष रहेगा जिसमें जो धन आयन होंगे और ऋण आयन की जो संख्या होगा उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, इस प्रकार के दोष, दोष को रस समीकरण मिति दोष कहते हैं। अगर और रस समीकरण मिति दोष की परिभाषा याद करना चाहते हैं तो बस जहां नहीं लिखे हैं, नहीं होता है तो उसमें होता है, बस यह नहीं शब्द को हटा देंगे तो दूसरा परिभाषा क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो समझिए बहुत आसान परिभाषा है और रस समीकरण मिति दोष का। तो असमीकरण मिति का दोष की परिभाषा भी नोट कर लेंगे कि क्या होगा इसका परिभाषा, ऐसा दोष जिसमें धन आयनों और ऋण आयनों के संख्या में कोई परिवर्तन होता है। इसके ऊपर क्या पढ़े हैं, कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसमें क्या बोलेंगे, इसमें परिवर्तन होता है। इस प्रकार के दोष को और समीकरणमिति दोष कहते हैं। तो दोनों की परिभाषा समझ में आ गया होगा कि रस समीकरणमिति दोष क्या है और अरसमीकरणमिति दोष क्या है। अब हम लोग पढ़ेंगे रस समीकरणमिति दोष और उसके के प्रकार पढ़ेंगे और ये कितने प्रकार के होते हैं, पहले इसके प्रकार पढ़ेंगे और तब उसके बाद से और समीकरणमिति दोष के प्रकार पढ़ेंगे।
अब यहाँ नीचे नोट करेंगे रस समीकरण मिति दोष के प्रकार, कि रस समीकरण मिति दोष कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ नीचे नोट करेंगे कि रस समीकरण मिति दोष जो है चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। पहला का नाम है साटकी दोष और दूसरा नाम है रिक्तिका दोष और तीसरा का नाम है फ्रैंकल दोष और चौथा का नाम है अंतराकाशी दोष। अब इतने दोष के बारे में पढ़ेंगे। साटकी दोष क्या है, रिक्तिका दोष क्या है, फ्रैंकल दोष क्या है और अंतराकाशी दोष क्या है। तो यह जो दोष के बारे में अगले वीडियो में बताया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही तक आज।